Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। हर दिन की तरह आज भी हम आपके लिए एनटीपीसी की प्रीवियस ईयर परीक्षाओं पर बेस्ड प्रश्नों से आपके लिए महत्वपूर्ण जीके जीएस के प्रश्नों को निकाल कर लाए हैं। आप इसका एक बार अध्ययन कर लीजिए, यकीन मानिए आगे आने वाली परीक्षाओं में भी यह प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो दोस्तों ज़्यादा देर समय व्यतीत न करके हम लोग जल्द शुरू करेंगे। उसके पहले यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को यार दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा मिल सके। और दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए हैं उनके लिए ये है कि आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ठीक है, ज़्यादा समय नहीं लूँगा, स्टार्ट करता हूँ पहला प्रश्न को। प्रश्न को शुरू करने से पहले यह मैं बता दूं कि यह इस सीरीज का सत्रहवां वीडियो है। इसके पहले का यदि आपने सोलह वीडियो को नहीं देखा है तो जाइए प्लेलिस्ट नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाकर तुरंत वीडियो देख कर आइए। इस वीडियो के देखने के बाद भी कोई और वीडियो देखना है। ओके, हम लोग पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। पहला प्रश्न है, ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया? आपको पता होगा कि प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लड़ा गया। ठीक है, प्लासी है कहाँ? पहले प्लासी के बारे में जानिए। तो प्लासी वेस्ट बंगाल में एक विलेज का नाम है, गांव का नाम है। तो उधर से बंगाल का जो नवाब था सिराजुद्दौला और ब्रिटिश सरकार की कमान संभाल रखी थी रॉबर्ट क्लाइव ने। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के मध्य प्लासी का युद्ध हुआ था। कब हुआ था? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को। ठीक है, एक बार फिर से वह कहानी चरितार्थ हो गई, वह पंक्ति चरितार्थ हो गई कि घर का भेदी लंका ढाहे। जी हाँ, मीर जाफर का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा, जिसने इस युद्ध में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ओके, और इसके बाद यह युद्ध जो है भारतीय इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण युद्ध में से एक है, क्योंकि इसी के बाद भारत में अंग्रेजी सत्ता का और प्रभुत्व कायम हो गया था। अंग्रेज अपने सत्ता जमा करने जमाने में बहुत ही सक्सेस हुए थे, सक्सेसफुल हुए थे। ओके, दूसरे प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। दूसरा प्रश्न है, हिमनदी, हिमनद ग्लेशियर किससे बनता है? तो आपको पता होगा कि बर्फ का जमाव से हिमनदी बनता है। हिमनदी का मतलब ही है हिम जोड़ नदी, मतलब बर्फ की नदी। नदी जो जम जाए उसे हिमनद कहते हैं। हिमनद की बात चल रही है तो आपको पता होगा कि भारत की सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है? नहीं पता है? हाँ पता है, सियाचिन ग्लेशियर। सियाचिन ग्लेशियर जो है भारत की सबसे बड़ा ग्लेशियर है। इसकी लंबाई छिहत्तर किलोमीटर है। ये याद रखिएगा, लंबाई हो सकता है पूछ दे। ठीक है, और सियाचिन ग्लेशियर कहाँ है, इसका लोकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सियाचिन ग्लेशियर जो है काराकोरम रेंज में है और फिलहाल लद्दाख यूनियन टेरिटरी में है। ठीक है, इतनी बातें प्रश्न संख्या दो के लिए बहुत हो गई कि हिमनद किससे बनती है। अब जब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है तो आप लोगों को पता होगा हिमनद के पिघलने से ही नदियों में जलस्तर बढ़ रहा है, जिसके कारण बहुत सारे शहर पर डूबने का खतरा मंडरा रहा है। जैसे इंडोनेशिया की राजधानी को ही देख लीजिए। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। तीसरा प्रश्न है, उस वास्तुकार का नाम बताएं जिसने नई दिल्ली को डिजाइन किया है। Sir Edwin Lutyens. Sir Edwin Lutyens का नाम आप लोगों ने सुना होगा, इन्होंने ही नई दिल्ली के डिजाइन किया है। संसद भवन को भी डिजाइन का श्रेय इन्हें ही जाता है। आपको पता होगा यदि आप दिल्ली के निवासी हैं तो दिल्ली में एक लुटियंस कॉलोनी है, जहां पर रिहायशी, सबसे रिहायशी कॉलोनी वही है, लुटियंस कॉलोनी, इन्हीं के नाम पर रखा गया है। दिल्ली के बहुत सारे महत्वपूर्ण स्थल, बहुत महत्वपूर्ण स्मारक, ये सब का डिजाइन करता एडविन लुटियंस ही है। तो इसीलिए नई दिल्ली के डिजाइन का श्रेय भी इन्हीं जाता है, किन्हें? सर एडविन लुटियंस को। ठीक है, चौथे प्रश्न की ओर चलेंगे। प्रश्न है, चीन के विशाल दीवार के निर्माण का श्रेय किसे जाता है? तो चीन के विशाल दीवार का निर्माण का श्रेय बहुत सारे राजाओं को जाता है, लेकिन सबसे पहला चरण इसका क्विन सी हुइंग ने शुरू करवाया था। Qin Shi Huang, Qin Shi Huang चीन के पहले शासक थे, ठीक है, और इन्हीं को इस दीवार के निर्माण का श्रेय जाता है। ये 220 से लेकर 260 के बीच इसके पहले चरण का निर्माण करवाए थे, इस दीवार के पहले चरण का। और इस दीवार के बारे में जानिए कि यह सबसे बड़ा कलाकृति था, सबसे बड़ा दीवार था। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना इसे जानते थे, अंतरिक्ष से नजर आता था ये, ठीक है। उसके साथ साथ इसे उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल किया गया। अब इसकी देख रेख रख रखाव कम हो रहा है, जिसके कारण यह अपना महत्व खोता जा रहा है, ठीक है। ये दीवार का मुख्य उद्देश्य क्या था बनाने का? कि हम उत्तर की ओर से आने वाले आक्रमण को रोक सके, इसलिए। और पहले आपको पता होगा कि पहले के आक्रमण किससे होते थे? बर्छी से, भालों से, तो इसलिए दीवार का निर्माण होना बहुत ही महत्वपूर्ण था, जिसके कारण यदि फेंक के मारे तो रुक जाए, ठीक है। पांचवें प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। पांचवा प्रश्न रहे, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों की सूची दी गई है? देखिए प्रश्न इंपॉर्टेंट है, यहाँ बोल रहा है राज्यों और संघ राज्यों के क्षेत्रों की सूची, मतलब राज्य और संघ राज्य क्षेत्र के बारे में किस अनुसूची में दिया हुआ है। अच्छा, तो यह दिया हुआ है पहली अनुसूची में। अनुसूची के बारे में आपको पता होगा, पहली अनुसूची में ही राज्यों के नाम एवं क्षेत्र दिए गए हैं। दूसरी अनुसूची की बात करें तो इसमें क्या दिया हुआ है, एक मिनट फिर से देखिए। दूसरी अनुसूची की बात करें तो इसमें वेतन के बारे में, भत्ता के बारे में एवं पेंशन के बारे में दिया हुआ है। तीसरी अनुसूची आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा कि तीसरी अनुसूची में क्या है। देखिए तीसरी में भी तीन अक्षर लिखा हुआ है और शपथ में भी तीन अक्षर लिखा हुआ है, तो तीसरी में तीन अक्षर का शपथ, जितने भी शपथ के उल्लेख किए गए हैं कि कैसे लिया जाएगा, क्या बोला जाएगा उसमें, ये सब तीसरी अनुसूची में है। और चौथी अनुसूची में क्या है, तो राज्यसभा में सीटों का आवंटन, ठीक है। और इसमें एक छठी अनुसूची है, उसमें क्या है, असम, मेघालय, त्रिपुरा एवं मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन एवं नियंत्रण। छठी अनुसूची में चार राज्य महत्वपूर्ण है, आपसे पूछ सकता है कि कौन-कौन राज्य है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। तो राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों, क्षेत्रों की सूची पहली अनुसूची में है कि कितना एरिया किसका है, कैसे, ये सब पहली अनुसूची में लिखा हुआ है।
छठे प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। छठा प्रश्न है, ओजोन सतह का संरक्षण संबंधी अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये इसी महीने, सितंबर के महीने में ही, सितंबर 16 को, मतलब 16 सितंबर को ओजोन सतह के संरक्षण संबंधी अंतर्राष्ट्रीय दिवस विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये कब पारित हुआ इसके मनाने का कार्यक्रम? तो देखिए उन्नीस सौ चौरानवे दिसंबर के महीने में यह पारित हुआ संयुक्त राष्ट्र महासभा में कि भाई हम लोग ओजोन परत को संरक्षण के लिए एक दिवस मनाते हैं। तो अगले साल अब उन्नीस सौ पंचानवे में 16 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे से यह मनाना शुरू हुआ, ठीक है। अच्छा, इस वर्ष का थीम क्या था? अब आप लोग जानते होंगे कि थीम पर बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। तो इस वर्ष का थीम क्या था? इस वर्ष का थीम था जीवन के लिए ओजोन, ओजोन परत संरक्षण के 35 साल। 1985 में सबसे पहले ओजोन परत के संरक्षण के लिए एक बैठक किया गया था, इसीलिए इस वर्ष का थीम यही था कि जीवन के लिए ओजोन, ओजोन परत संरक्षण के 35 साल, ठीक है। इतनी बातें इसके लिए बहुत हो गई। ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड है इसलिए ये दिवस पूछा गया, ऐसे ही फालतू का दिवस नहीं पूछा जाता है, इसलिए आप लोग पृथ्वी, जल, ये सब से रिलेटेड कोई दिवस हो उसे ही ज़्यादा कंसीडर करें, ठीक है। सातवें प्रश्न की हम लोग चलेंगे। प्रश्न है, किसने बैंड एड का आविष्कार किया था? बैंड एड क्या होता है? बैंड एड आप बहुत लोग जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो हैंसाप्लास्ट को आप लोग जानते होंगे। जी हाँ, कहीं पर कट गया तो वो होता है ना टेप वाला होता है, उसको क-, उखाड़ लीजिए टेप का और उसके बाद उसको चिपका लीजिए अपने उंगली के पास या जहाँ भी कट चुका है वहाँ। तो बैंड एड का आविष्कार का श्रेय जाता है एर्ले डिक्सन को, ठीक है। ये कौन थे? तो ये अमेरिका के रहने वाले थे। ये क्या हुआ था कि ये जॉनसन एंड जॉनसन के शॉप पर एक बार कॉटन खरीदने गए थे, तो उसके बाद फिर घर आए तो इस, इनकी पत्नी कुकिंग कर रही थी और एक उनका कुकिंग करते हुए हाथ कट गया। तो इसलिए उनको इन्फेक्शन से बचाने के लिए इनको आइडिया आया कि भाई अब हाथ कट गया है तो कौन खुद से बांधने, कैसे बांधेंगे उंगली में, अब हाथ कट गया है, उंगली कट गया है तो उसको कैसे लगाए। तो इसके लिए इन्होंने उसी समय आविष्कार किया बैंड एड का। उसके बाद ये जॉनसन एंड जॉनसन का एम्प्लॉय भी हो गए, ठीक है। तो एर्ले डिक्सन ही बैंड एड का आविष्कार किए थे। चलिए आठवें प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न है, कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्रोग्रामिंग भाषा मशीनी भाषा थी? कंप्यूटर स्टार्टिंग, कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु होता है वो स्टार्टिंग से इम्प्रूव होते जाता है। स्टार्टिंग में भैया बहुत ही लो होता है, उसके बाद इम्प्रूवमेशन उसमें आती है। तो इसी तरह से कंप्यूटर भी जब बना था, सबसे पहला फर्स्ट पीढ़ी की कंप्यूटर जिसका नाम क्या था, वैक्यूम ट्यूब था, तो वो भी जब स्टार्टिंग में हुआ था तो उसको बहुत लो प्रोग्रामिंग भाषा की ज़रूरत थी, जिसे मशीनी भाषा कहते थे। तो पहली पीढ़ी की कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग भाषा जो थी मशीनी भाषा थी, सबसे लो लेवल की भाषा। ओके, मतलब बाइनरी डिजिट में सिर्फ काम होता था। अभी भी कंप्यूटर में बाइनरी डिजिट में काम होता है, लेकिन उससे इम्प्रूवमेशन हुआ उसमें, ठीक है।
अगले प्रश्न की हम लोग चलेंगे कि डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने हेतु एवं हवाई अड्डे में किस तरह का प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, एक्सरे का नाम आप लोगों ने सुना होगा। एक्सरे इधर बराबर से चर्चा में है। यदि एनटीपीसी की वीडियो आप लोग लगातार देख रहे होंगे तो एक बार एक सेट में पूछा गया है, शायद सेट पंद्रह में या सेट तेरह में पूछा गया था कि एक्सरे के आविष्कारक कौन थे। हाँ, विलियम रोंटजेन थे, ठीक है। तो उसी तरह पूछ रहा है डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने हेतु एवं हवाई अड्डे में किस तरह का प्रयोग किया जाता है, तो एक्सरे का प्रयोग किया जाता है। X ray is a type of ray, आपको पता है। इससे खासकर सबसे महत्वपूर्ण उपयोग एक्सरे का आप लोगों ने देखा होगा कि मनुष्य के शरीर का अंदर के हड्डी को देखने के लिए कहाँ टूट गया है, कहाँ फूट गया है, उसके यूज में होता है, ठीक है। तो इस प्रश्न के बारे में और हमें कुछ ज़्यादा जानना नहीं है। आइए हम लोग दसवें प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न है, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? फ्लावर्स वैली, आप लोगों ने अवश्य इसका नाम सुना होगा, उत्तराखंड में है flowers valley national park. Uttarakhand के और नेशनल पार्क के बारे में जानिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, खासकर हैली नेशनल पार्क। वो हाँ, नाम चेंज हुआ है, Jim Corbett, Jim Corbett national park, जो देश का पहला नेशनल पार्क था, यह भी उत्तराखंड में ही है। 1936 में स्थापित किया गया था हैली नेशनल पार्क, मतलब जिम कॉर्बेट को। Man versus wild Narendra Modi का आप लोगों ने देखा होगा, जिम कॉर्बेट में ही फिल्माया गया था। और फिर Nanda Devi national park, Rajaji national park, ये सब नेशनल पार्क उत्तराखंड के बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो बार-बार आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और बहुत सारी बातें हैं उत्तराखंड के बारे में, आपको ज़्यादा पढ़ना है तो जाइए हमारे वेबसाइट पर घूम के आइए, W W W dot AchieversWeb dot in है, वहाँ जाकर घूमिए, आपको वहाँ सभी राज्यों के बारे में बहुत ही बेहतरीन नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये फूलों की वैली, फूलों की घाटी है, फ्लावर्स वैली है, एक साइलेंट वैली है। साइलेंट वैली भी कहाँ है, ये आपको कमेंट करके जवाब देना है कि साइलेंट वैली कहाँ है, ठीक है। कमेंट करके आप लोग जवाब दीजिएगा। हम लोग चलेंगे ग्यारहवें प्रश्न की ओर। प्रश्न है, पीडीए का विस्तार क्या है? तो यह कंप्यूटर लैंग्वेज है। पीडीए, पीडीए का विस्तार होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। मतलब आपके पास जो स्मार्टफोन है ये भी आपका पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट है, असिस्टेंट है, ठीक है, इसलिए ये भी पीडीए के अंतर्गत आता है। आप लोगों के पास कैलकुलेटर है तो वो भी पीडीए के अंतर्गत आएगा। मतलब पीडीए के मतलब होता है कि जो डिजिटल, वैसी डिजिटल वस्तुएं जो आपका पर्सनल काम करे, आपके पर्सनल काम के लिए उपयोग हो, उसे ही पीडीए बोलते हैं। तो इसका फुल फॉर्म क्या हो गया? Personal digital assistant. चलिए बारहवें प्रश्न की ओर। बाईफोकल लेंस का आविष्कार किसने किया था? आप लोगों ने बेंजामिन फ्रैंकलिन का नाम अवश्य सुना होगा जी, आप लोगों ने इनकी शायद कहानी भी पढ़ी होगी कि यह आकाशीय बिजली के बारे में जानने के लिए बहुत सारे प्रयोग किए थे। आकाशीय बिजली से भवनों को कैसे बचाना है, ऊंचे ऊंचे भवनों को कैसे बचाना है, इसके लिए भी ये बहुत प्रयोग किए थे।
ठीक है, और इन्होंने ही बहुत सारी चीज़ों का आविष्कार किया था, अमेरिका के थे, और इन्होंने ही बाईफोकल लेंस का भी आविष्कार किया था। ठीक है, बाईफोकल लेंस का यूज कहाँ होता है आपको पता होगा, आप लोग आँख के बारे में पढ़े होंगे, आँख की बहुत सारी बीमारियां हैं उसके बारे में पढ़े होंगे। तो आँख में एक बीमारी जो है जरा दूरदृष्टिता, उसमें बाईफोकल लेंस का यूज होता है। बाईफोकल लेंस मतलब आपको पता चल रहा है, बाईफोकल मतलब दो लेंसेज में मिला होता है, उत्तल और अवतल दोनों मिला हुआ होता है। तो वो ये लेंस जो होता है जरा दूरदर्शिता के खत्म करने के यूज में आता है। जरा दूरदर्शिता में क्या होता है, बूढ़े लोगों की समंजन क्षमता घट जाती है, जिसके कारण उन्हें दूर की वस्तुओं को भी देखने में दिक्कत होती है और पास की वस्तुओं को भी देखने में दिक्कत होती है। तो इस लेंस में दोनों लेंस लगा होता है, जिससे नीचे के लिए और ऊपर दोनों मिला हुआ होता है कि आप आसानी से दूर की और नज़दीक की वस्तु आसानी से देख पाएँ। ओके, तो और यदि आँख, आँख के बारे में, उसके दृष्टि दोष के बारे में आपको और जाननी है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, नहीं तो आप लोग हमारे चैनल पर विजिट कीजिए, अचीवर्स वेब के यूट्यूब चैनल पर जाइए, वहाँ आपको लाइट में ये सारे मिल जाएंगे, आँख के बारे में लाइट के जितने भी एपिसोड्स हैं सब आपको मिलेंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की हम लोग चलेंगे। कितने अंतरिक्ष यात्रियों ने चांद की सैर की है? तो अभी तक 12 अंतरिक्ष यात्रियों ने चांद की सैर की है। ठीक है, गए हैं चांद के पास 24 लोग, लेकिन 12 लोग ही सैर कर पाए और 12 लोग बस ऑर्बिटर में घूमते रहे, वो लोग उतरने की हिम्मत नहीं कर पाए। सबसे पहले कौन गए थे? नील आर्मस्ट्रॉन्ग गए थे एक के साथ। आपको ये बताना है कि सबसे अंतिम चांद पर कौन गए हैं अभी तक, सबसे लास्ट मैन जो अभी तक गए हैं चांद पर लेटेस्ट में वो कौन है, ये आपको कमेंट करके बताना है। बहुत सारे प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट करके बताना होता है। बहुत सारे लोग कमेंट नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों करते हैं। आप लोग खोज कर कमेंट कीजिए, नहीं याद है गूगल के माध्यम से कमेंट कीजिए, आपको याद हो जाएगा, विश्वास कीजिए। प्लीज़ कमेंट किया कीजिए। और जब कमेंट की बात आ ही गई है तो एक बात और भी कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, please press the like button, okay, and share the videos to your friends. ठीक है, अगले प्रश्न की हम लोग चलते हैं। प्रश्न नंबर 14 है कि विश्व में सबसे तेज जमीनी जानवर कौन सा है? बाघ नहीं, घोड़ा नहीं, कुत्ता नहीं, चीता। चीता जो है सबसे तेज जमीनी जानवर है, सबसे तेज है। तो इसका बारे में जानते हैं आप लोग। यह 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से दौड़ सकता है। जिस तरह से गाड़ी अपना पिकअप धर लेता है ना तुरंत, उसी तरह से यह 3 सेकंड में ही, मात्र 3 सेकंड में 0 से 103 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड को पकड़ लेता है। कौन? चीता। और चीता जो है नाम रखा गया है, संस्कृत वर्ड है, उसके, उससे रखा गया है। चीता मतलब होता है चमकीला, मतलब रंगीन जानवर, ये यही होता है चीता मतलब। अगले प्रश्न की हम लोग चलेंगे। प्रश्न नंबर 15 है कि निम्न में से रीढ़ की हड्डी वाला जीव कौन सा है? तो कीवी, कीवी क्या है? पक्षी भी है और कीवी एक फल का नाम है, तो फल तो जीव नहीं हो सकता, तो पक्षी है। कीवी पक्षी जो है मेन रूप से कहाँ पाया जाता है? न्यूजीलैंड में। यदि आप लोग क्रिकेट के प्रेमी होंगे तो आपको पता होगा कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ियों को कीवी खिलाड़ी भी कहते हैं। तो कीवी जो होता है उड़ नहीं सकता है, ठीक है, बहुत छोटा सा होता है फिर भी ये उड़ नहीं पाता है और ये सिर्फ न्यूजीलैंड में पाया जाता है। तो यह रीढ़ की हड्डी वाला जीव है, ठीक है, कीवी। ओके, कीवी के बारे में और बहुत सारी बातें हैं, लेकिन आपको उससे ज़्यादा मतलब नहीं रखना है, बस जो प्रश्न पूछा है उसके बारे में जानिए। अगले प्रश्न की हम लोग चलेंगे। प्रश्न नंबर सोलह है कि स्वतंत्रता के समय भारत में कितने रजवाड़े थे? जब स्वतंत्र हुआ था भारत तो उस समय भारत कितने भागों में बटा हुआ था? तो उस समय भारत आपको पता होगा 560 से 570 के बीच, तो ऑप्शन 565 है, तो 565 से अधिक टुकड़ों में बटा हुआ था। और सबको एक करने का श्रेय किसे जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। इसीलिए भारत में प्रत्येक वर्ष उनके जन्म दिवस के अवसर पर, उनका जन्म दिवस कब है? 31 अक्टूबर को। तो हमारे यहाँ प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भी एकता के लिए ही बनाया गया कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी मतलब एक करने के लिए, ठीक है। किनके नाम पर? सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर। आप लोगों को कमेंट में जवाब देना है कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है और विश्व की सबसे सेकेंड हाईएस्ट ऊंची मूर्ति कौन है, ठीक है। इतनी बातें आपको जवाब में देनी है। अगले प्रश्न की हम लोग चलेंगे। अगला प्रश्न है कि मुद्रा राक्षस में किस राजा की कहानी वर्णित है? मुद्रा राक्षस एक नाटक है जिसे विशाख दत्त द्वारा लिखा गया है। तो इसमें चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य के बीच की बातों का वर्णन किया गया है, ठीक है, कि चंद्रगुप्त मौर्य को जब गद्दी मिली तो उसके बाद उनको घेरने के लिए कि इतने दुष्ट लोग कैसे कैसे योजना बनाते हैं और चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य के साथ मिलकर उस योजना को कैसे विफल करते हैं, यही मुद्रा राक्षस में लिखा हुआ है। यह संस्कृत में लिखा हुआ पुस्तक था। इसका हिंदी अनुवाद का श्रेय भारतेंदु हरिश्चंद्र को जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे अठारहवें प्रश्न की ओर। अठारहवां प्रश्न है, अहमदनगर की किस रानी ने बादशाह अकबर का विरोध किया था? तो आप लोग शायद इनके नाम से परिचित हो, चांद बीवी। जी हाँ, चांद बीवी ने बादशाह अकबर का विरोध किया था। चांद बीवी जो थे बीजापुर के संरक्षक थे, ठीक है, और इन्हें बाद में अहमदनगर सल्तनत का संरक्षण का जिम्मेदारी मिली, ठीक है। अहमदनगर कहाँ है? आप लोग पूछिएगा कि अहमदनगर कहाँ है, तो यह महाराष्ट्र में स्थित है। आपको याद रखना है कि अहमदनगर में चांद बीबी का मकबरा है। हो सकता है आपसे पूछ देगा कि चांद बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है, तो अहमदनगर में चांद बीबी का मकबरा है। इन्होंने बहुत ही बहादुरी से बादशाह अकबर का विरोध किया था। और एक रानी दुर्गावती जी हैं, इन्होंने भी बहुत बहादुरी से अकबर का विरोध किया था और उनसे युद्ध किया था, ठीक है। तो और ज़्यादा कुछ नहीं जानना है आपके लिए।
प्रश्न नंबर 19 की ओर आते हैं कि कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? तो कोयना बांध के बारे में आप लोग पता होगा, आप लोगों को पता होगा कि यह महाराष्ट्र में स्थित है। कोयना बांध का निर्माण किस वर्ष किया गया था? तो यह अठारह में निर्मित है। यह महाराष्ट्र का सबसे बड़ा बांध है, मतलब सबसे बड़ा जल विद्युत परियोजना महाराष्ट्र की है कोयना बांध पर, ठीक है। अच्छा, कोयना नदी है, कोयना बांध जो है किस नदी पर, यह भी आपसे पूछेगा। तो कोयना बांध कोयना नदी पर है और कोयना जो है कृष्णा की सहायक नदी है। कैसे कोयना, कैसे कोयना नदी और कैसे कृष्णा, ठीक है। कैसे महाराष्ट्र नहीं, एम से महाराष्ट्र, ओके। इतनी बातें बहुत हो गई कोयना बांध के बारे में, जल विद्युत परियोजना है। अब हम लोग बीसवें प्रश्न को देखते हैं। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का आकार पृथ्वी के आकार के निकट है? तो शुक्र। शुक्र के बहुत सारी बातें आप लोगों को पता होगा शुक्र के बारे में, जैसे शुक्र को पृथ्वी की बहन कहते हैं। शुक्र सबसे गर्म ग्रह है, सबसे नजदीक बुध है, लेकिन सबसे गर्म कौन है? शुक्र है। वीनस, हाँ वीनस ये सबसे चमकीला ग्रह है। इसे भोर का तारा कहते हैं, इसे शाम का तारा कहते हैं, इसे सुंदरता की देवी के नाम से जाना जाता है। तो बहुत सारी बातें शुक्र के बारे में है जो आपसे बराबर परीक्षाओं में पूछते रहते हैं, तो आप लोग उसका नोट्स बनाकर, पॉइंट्स बनाकर उसे जैसे भी हो याद रखें, क्योंकि आपके परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपका प्रयास रहेगा और हमारा विश्वास रहेगा कि एनटीपीसी आपका हो जाए। चलिए इक्कीसवें प्रश्न की ओर। प्रश्न है, गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को एनीलिंग कहते हैं। अच्छा, इससे क्या फायदा होता है, एनीलिंग क्या होता है? तो ये तो पता चल गया है कि धीरे धीरे ठंडा करना है गर्म शीशे को। इससे होता है कि शीशे में तन्यता आती है, शीशा कठोर होता जाता है और बहुत सारे इसके, इसे करने से बहुत सारे गुण आ जाते हैं, चाहे वो शीशा में हो, जस्ता में हो या जिसमें भी हो, बहुत सारी चीज़ों में एनीलिंग होता है, ठीक है। एनीलिंग का मतलब होता है धीमे धीमे ठंडा करना, ठीक है। और ज़्यादा कुछ नहीं जानिए इसके बारे में। अब अगले प्रश्न की ओर आइए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है अभी के लिए। प्रश्न है कि मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने किया था? मोबाइल फ़ोन, कल्पना कीजिए कि मोबाइल फ़ोन नहीं होगा होता इस समय तो हम लोग क्या कर रहे होते? हम लोग अपने प्रीवियसली ज़िंदगी जी रहे होते, हमें नहीं मतलब होता इंटरनेट, हमें नहीं मतलब होता कि हॉटस्टार क्या होता है, ठीक है। तो बहुत सारे बातें हैं। तो मोबाइल फ़ोन के आविष्कार का श्रेय जाता है मार्टिन कूपर। मार्टिन कूपर किस कंपनी के थे? मोटोरोला कंपनी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। तो उसके मालिक थे, उसके एम्प्लॉय थे, सॉरी मालिक नहीं थे, मार्टिन कूपर, उसमें शोधकर्ता थे, ठीक है। पहला मोबाइल जो बना था, अब तो मोबाइल आता है छः इंच, साढ़े छः इंच, सात इंच, पाँच इंच का। पहला जो मोबाइल बना था वो ईंटे के साइज के बराबर था और पता है दस घंटे चार्ज होने में उसको लगते थे। और यदि आप बात कीजिएगा तो तीस मिनट से ज़्यादा बात नहीं कर पातिएगा। फिर धीरे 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 इम्प्रूव हुआ, ठीक है। अच्छा, आप लोगों को ये बात तो मैं बताना भूल ही गया कि कब बना। 1973 में सबसे पहला मोबाइल बना, ठीक है। और उन्नीस सौ तिरासी में यह बाजार में मिलने लगा, भारत में मोबाइल की बिक्री कब से शुरू हुई? तो यह उन्नीस सौ पंचानवे में भारत में मोबाइल की बिक्री शुरू हुई, जिसमें दूरसंचार विभाग के उस समय जो मंत्री थे वह बंगाल के मुख्यमंत्री से फ़ोन पर बात किए थे। तो ये मोबाइल फ़ोन के आविष्कार के बारे में, मार्टिन कूपर के बारे में, भारत में कब आया इसके बारे में आप लोगों ने सभी चीज़ को जान लिया। अब अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? क्विक सिल्वर मतलब silver, quick quick silver mercury को बोलते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि मरकरी को आप लोग देखिएगा तो यह एकदम चांदी के जैसा चमकीला लगेगा, तो इसीलिए मरकरी को क्विक सिल्वर बोलते हैं। यह चांदी के जैसा चमकीला लगता है। मरकरी के बारे में आप लोगों को पता होगा, पारा के बारे में, यह कमरे के ताप पर द्रव होता है, ठीक है। तो इतनी बहुत सारी बातें हैं और पारा के बारे में, यह मानव के लिए हानिकारक भी है। बहुत सारे यूनानी लोग इसका यूज करते थे चेहरे को चमकाने के लिए, और बहुत सारी बातें हैं क्विक सिल्वर के बारे में, मरकरी के बारे में। आप लोगों को ज़्यादा नहीं जानना है, बस अपने मतलब की चीज़ जानते रहिए। अगले प्रश्न की ओर हम चलेंगे। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का प्रयोग घुट्टी के रूप में किया जाता है। घुट्टी क्या होता है? बच्चा लोग में खासकर घुट्टी का यूज होता है, आप लोग जानते होंगे। घुट्टी होता है कि पेट खराब होता है तो उसको सुधारने के लिए इसका यूज किया जाता है। Milk of magnesia, magnesium hydroxide के बारे में आप लोगों को पता होगा। सबसे ज़्यादा इसका यूज होता है पेट के खराब होता है उसको ठीक करने में, ठीक है। तो और एंटीबायोटिक के रूप में नहीं, दर्द निवारक के नहीं, शामक औषधि के नहीं, घुट्टी के रूप में इसका यूज होता है, ठीक है। अगले प्रश्न की हम लोग चलेंगे। आधुनिक भारतीय नवजागृति का जनक किसे माना जाता है? तो यह राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारतीय नवजागृति का जनक माना जाता है। अच्छा, राजा राम मोहन ऐसा क्या काम कर दिए थे कि इन्हों इन्हें आधुनिक भारतीय नवजागृति का जनक बोला जाने लगा? तो इन्होंने बहुत सारे सामाजिक सुधार के लिए काम किए थे। जैसे आप लोग जानते होंगे, ब्रह्म समाज के संस्थापक किए थे, समाचार पत्रों की स्वतंत्रता के लिए बहुत सारे उपाय किए थे, ठीक है। सती प्रथा का विरोध सबसे इंपॉर्टेंट है, सती प्रथा का विरोध, और बहुत सारी बात, बाल विवाह का विरोध, बहुत सारी बातें इन्होंने अपने दम पर किया था, ठीक है। तो और राजा राम मोहन राय के बारे में जितना बताए कम है, बहुत सारी बातें इनके बारे में इनके बारे में बताने लगूं तो बहुत समय निकल जाएगा। हम लोग अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। फीफा, फीफा के बारे में प्रश्न है कि फीफा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो फीफा के वर्तमान अध्यक्ष गिन्नी इन्फेंटिनो है, ठीक है। फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, ऐसा कुछ के कुछ होता है, ठीक है। मुझे याद नहीं है, आप लोगों को याद होगा तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा कि फीफा का क्या होता है फुल फॉर्म, ठीक है। फीफा का वर्ल्ड कप होता है। फीफा जो है एक फुटबॉल की संस्था है, जिस तरह से क्रिकेट की संस्था आईसीसी है, उसी तरह विश्व फुटबॉल की संस्था है फीफा, ठीक है।
अच्छा, आप लोग एक बार और कमेंट कीजिएगा एक बात कि फीफा की रैंकिंग में अभी इंडिया का स्थान क्या है, ये आप कमेंट करना है, ठीक है। और फीफा का जो अगला वर्ल्ड कप होने वाला है मेन का, आपको पता होगा कि कतर में होने वाला है। ये सारी बातें आप लोग जानते रहिए। और यदि आपको आगे आने वाले सभी खेलों के बारे में जानना है तो जाइए चैनल से वीडियो ढूंढ कर देख लीजिए, नहीं तो आप लोग बोलेंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। हम लोग सत्ताईसवें प्रश्न की ओर चलेंगे। प्रश्न है कि कौन सा अंतरिक्ष यात्री अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र में 340 दिन बिताकर वापस धरती पर लौटा है? तो स्कॉट केली। स्कॉट केली पुरुषों में सबसे अधिक दिन अंतरिक्ष में रहने वाले हैं। ये कहाँ के हैं? ये अमेरिका के ही हैं। ये कितने दिन रहे? 340 दिन। अच्छा, हाल फिलहाल में मतलब इसी साल आप लोगों ने एक महिला का नाम सुना होगा जो सबसे ज़्यादा दिन अंतरिक्ष में रहने की रिकॉर्ड बनाई है। महिला का नाम है क्रिस्टीना कोच। वो 328 दिन, महिलाओं में सबसे ज़्यादा क्रिस्टीना कोच और पुरुषों में सबसे ज़्यादा स्कॉट केली। तो ये दोनों के नाम ये रिकॉर्ड दर्ज है, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे अट्ठाईसवें प्रश्न की ओर। अट्ठाईसवां प्रश्न है कि चाकू, चाकू किसका उदाहरण है? तो चाकू जो है बैज का उदाहरण है। बैज मतलब क्या होता है? बैज मतलब होता है सिंपल मशीन, एकदम साधारण सा मशीन, इसका जैसे छेनी हो गया वो बैज का उदाहरण है कि उसको पकड़िए, ऊपर से ठोकिए, वो अपना काम कर देगा। तो उसी तरह चाकू है कि उसको बस सिंपल काम लगाइए, उस पर प्रेस कीजिए, बल लगाइए तो यह काम करना शुरू कर देगा। तो चाकू, छेनी, ये सब सिंपल मशीन के उदाहरण है जिसे बैज बोलते हैं, ठीक है। अब हम लोग उनतीसवें प्रश्न की ओर चलेंगे। उनतीसवां प्रश्न है, जब दो तरल पदार्थ एक दूसरे में घुलते नहीं और सॉल्यूशन नहीं बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन से ही पता चलता है कि उसे अमिश्रणीय कहते हैं, इनसॉल्युबल लेवल, ठीक है। तो जब दो तरल पदार्थ एक दूसरे से नहीं घुलेंगे तो उसे अमिश्रणीय बोलेंगे। जैसे पानी को मिलाइए, पेट्रोल को मिलाइए, वो दोनों नहीं घुलेगा, तो ये इररिसॉल्युबल है, ठीक है, मतलब अमिश्रणीय है। लेकिन उसके विपरीत यदि चीनी को घुलाइए और पानी को घुलाइए तो वो घुल जाएगा, तो वो लोग सॉल्वेंट, ठीक है। इतनी बातें हो गई। और आपको मिश्रण के बारे में बहुत सारी बातें पता होगा, आप लोग बहुत सारे का मिश्रण बनाते हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आप लोग बहुत सारे मिश्रण बनाते रहते हैं, ठीक है। कभी वाइन का मिश्रण बनाते हैं तो कभी शरबत का मिश्रण बनाते हैं। मिश्रण तो बनाते ही हैं आप लोग, तो ज़्यादा बताना का ज़रूरत नहीं है। हम लोग अंतिम प्रश्न की ओर चलेंगे। अंतिम प्रश्न है कि हवा महल का निर्माण किसने किया था? इसके साथ साथ मैं एक प्रश्न और आप लोगों को बताऊंगा, पहले इस प्रश्न को जानते हैं। हवा महल का निर्माण महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने किया था। हवाई, हवा महल, हवा महल का वास्तुकार कौन था, डिजाइनर कौन था? तो लाल चंद्र उस्ता। 200 से अधिक मजदूरों के साथ इसने काम कर कर हवा महल का निर्माण किया था। किस वर्ष हुआ था इसका निर्माण? तो 1799 में हुआ था।
एक प्रश्न जो इस वर्ष सीजीएल में पूछा गया है, आप लोगों को पता होगा कि हवा महल में कितनी खिड़की है। तो ये याद रखिएगा आप लोग कि हवा महल में नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं। ये बात आपको हमेशा याद रखनी है, हो सकता है रेलवे में भी आपसे पूछ दे, ठीक है। तो ये सब सिली सा क्वेश्चन है जो कभी-कभी पूछ दिया जाता है, लेकिन क्या कीजिएगा, पूछा है तो बताना तो पड़ेगा ही, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर कि हवा महल का निर्माण किसने किया था, ऑप्शन सी महाराजा सवाई प्रताप सिंह है। इसमें नौ सौ तिरपन खिड़की है, ठीक है। यह बहुत ही बढ़िया महल है, बहुत ही फाइव स्टार होटल से कम नहीं है। खिड़की इतना क्यों बनाया गया था कि जितनी भी महिलाएं रहे उस समय पर्दा प्रथा होता था तो नीचे ना आए, खिड़की से ही जितने भी उत्सव हो वो लोग आसानी से कैप्चर कर सके, तो इसीलिए इतनी खिड़कियां थी इसमें, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आज का लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, जितने प्रश्न पूछे गए उसको कमेंट में जवाब दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा, घर पर रहिए, रहिएगा, कोरोना का समय है, ठीक है। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।